नमस्कार दोस्तों, राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती के लिए आज हम शुरू करने जा रहे हैं दोस्तों राजस्थान पुलिस के लिए टॉपिक अनुसार क्लासें। मित्रों, पहली क्लास वो टॉपिक लेकर आया हूं जिससे 10% आपको एग्जाम के पेपर के अंदर मिलने वाले हैं और वो है आपका महिला एवं बाल अपराध। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे, उससे पहले हम देखेंगे राजस्थान पुलिस परीक्षा 2020 के अंदर जो छह पारियों के अंदर एग्जाम हुआ था उसके अंदर जो 60% पूछे गए थे वो 60% दोस्तों बहुत ही मजेदार ये वीडियो रहेगा। और मित्रों आज से हम शुरू कर रहे हैं राजस्थान पुलिस कोर्स, प्रत्येक विषय के प्रत्येक टॉपिक के क्वेश्चन आंसर, इतने क्वेश्चन आंसर कि अगर आपने ये क्वेश्चन आंसर पढ़ लिए तो भी आपका पेपर आप आसानी से पार कर सकते हैं दोस्तों। तो अगर आप नए हैं, हमारे साथ अभी तक जुड़े नहीं है तो जल्दी से जाइए और चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को अभी सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। पहला क्वेश्चन मित्रों, छह पारियों के अंदर ये पेपर हुआ था और छह पारियों के अंदर साठ परसेंट इससे पूछे गए थे। तो जिस पारी के हिसाब से यहां पे मैं प्रश्न लेकर आया हूं, सबसे पहले देखेंगे हम जो पारी सेकंड थी पहले दिन की, 6 नवंबर 2020 को जो पेपर हुआ था, द्वितीय पारी के अंदर जो प्रश्न आए थे 10, वो दोस्तों। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत आरोपी के विरोध में शिकायत की कार्रवाई पुलिस स्टेशन, जिला न्यायालय, उपनिदेशक और महिला एवं बाल विकास से कर सकते हैं दोस्तों? किसके अंतर्गत? सती अधिनियम, घरेलू हिंसा से महिलाओं को संरक्षण अधिनियम, स्त्री अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम या दहेज निषेध अधिनियम। तो किस अधिनियम के अंतर्गत आरोपी के विरोध में शिकायत है उसकी कार्रवाई पुलिस स्टेशन, जिला न्यायालय, उपनिदेशक और महिला एवं बाल विकास से कर सकते हैं मित्रों? स्त्री अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम के विरुद्ध। ऑप्शन 3 यहां पे आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। मानव तस्करी रोकथाम सुरक्षा और पुनर्वास बिल किस वर्ष में अधिनियम किया गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इस बार भी यह बन सकता है आपका सही, और ऑप्शन आपका यहां पे रहेगा 1 नंबर 2018 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 3, बहुत बड़ा क्वेश्चन आया था ये। देखिए मित्रों, स्त्री के साथ उसकी सहमति या असहमति के बिना डरा धमकाकर या उसके प्रियजनों की मृत्यु का भय दिखाकर उसके साथ किया गया बलात्कार जिसके कारण उस स्त्री का कोई गंभीर क्षति पहुंचती है या उसकी मृत्यु हो जाती है, तो ऐसे अपराध के लिए दंड का प्रावधान निम्नलिखित में से किस धारा में दिया गया है?
किस धारा के अंतर्गत दिया गया दोस्तों? धारा तीन सौ छिहत्तर ए के अंतर्गत, धारा तीन सौ छिहत्तर ए के अंतर्गत दोस्तों। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और इस बार भी ये क्वेश्चन एक पारी के अंदर आपको जरूर मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर चार देखिए, निम्नलिखित में से कौन सही ढंग से मेल खाता है? सही ढंग से कौन सा मेल खा रहा है? तो सही उत्तर आपको मैं बताता जा रहा हूं, चारों ऑप्शन पढ़ने की यहां पे जरूरत नहीं है, क्योंकि बाद में जब हम 700 क्वेश्चन लेकर आएंगे महिला एवं बाल अपराध के, तो वहां पर एक एक को हम विस्तृत अध्ययन कर लेंगे दोस्तों। तो यहां पे आपका सी ऑप्शन है वो तीन नंबर ऑप्शन ये मेल खा रहा है, धारा तीन सौ छिहत्तर बी, धारा तीन सौ छिहत्तर बी पति द्वारा अपनी पत्नी के साथ पृथक्करण के दौरान मैथुन, इससे संबंधित है। ऑप्शन तीन यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच, भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ चौपन ए किस प्रावधान को विश्लेषित करती है दोस्तों? किस प्रावधान को? तीन सौ चौपन ए की बात हो रही है तो तीन सौ चौपन ए है वो है यौन उत्पीड़न की सजा से रिलेटेड। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह में चलिए, जिन बच्चों को देखभाल और संरक्षण की आवश्यकता हो, जिन बच्चों को देखभाल और संरक्षण की आवश्यकता हो उन्हें सहज महसूस करवाने के लिए अधिकारी को हमेशा किस ड्रेस में होना चाहिए दोस्तों? किस ड्रेस में? सिविल ड्रेस के अंदर। ऑप्शन एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस बार के लिए भी मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सात है, अनैतिक व्यापार रोकथाम अधिनियम, अनैतिक व्यापार अधिनियम के अंतर्गत यदि कोई यदि कोई व्यक्ति नाबालिग लड़की के वेश्यावृत्ति की कमाई के माध्यम से रहता है तो ऐसे व्यक्ति को न्यूनतम कितने साल तक की जेल हो सकती है दोस्तों? कितने साल तक की जेल हो सकती है ऐसे व्यक्ति को? सात साल, सात साल तक की ऐसे व्यक्ति को जेल हो सकती है। ऑप्शन यहां पे तीन आपका क्या रहेगा? सही रहेगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ, पूर्व गर्भाधान और प्रसव पूर्व निदान तकनीक पीसीपीएनडीटी अधिनियम के अंतर्गत अल्ट्रासाउंड या सोनोग्राफी करवाने वाले जोड़े या लिंग परीक्षण करने वाले डॉक्टर लैब कर्मी को किस प्रकार की सजा का प्रावधान करता है दोस्तों? पीसीपीएनडीटी है, इस अधिनियम के तहत अगर आप सोनोग्राफी अल्ट्रासाउंड में कोई डॉक्टर या लैब कर्मी शामिल है तो उसको, उसको किस प्रकार की सजा का प्रावधान है? तीन से पांच साल की सजा और दस से पचास हजार का जुर्माना उस पर लगाया जा सकता है। ऑप्शन एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस बार के लिए भी है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ, देश दहेज प्रतिषेध अधिनियम, देश प्रतिषेध अधिकारी की नियुक्ति किस धारा के तहत किया जाता है दोस्तों? ध्यान से पढ़ें, दहेज प्रतिषेध अधिकारी की नियुक्ति किस धारा के तहत की किया जाता है दोस्तों? किस धारा के तहत? धारा एट बी के तहत। ऑप्शन एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दस, सती रोकथाम अधिनियम को किस वर्ष राजस्थान सरकार द्वारा कब लागू किया गया? यानी किस वर्ष सती रोकथाम अधिनियम को राजस्थान में लागू किया गया राजस्थान सरकार के द्वारा दोस्तों? सन उन्नीस सौ सत्तासी के अंदर। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। तो दिनांक 6 नवंबर 2020 को जो द्वितीय पारी हुई थी उसके प्रश्न जिस पेपर के अंदर दो दस प्रश्न आए थे वो आपके सामने। अब आगे चलते हैं मित्रों हम 6 नवंबर 2020 की प्रथम पारी के क्वेश्चनों की ओर। क्वेश्चन नंबर 11 आपकी स्क्रीन में। इसी के साथ बहुत सारे मित्रों के ये सवाल आएगा सामने कि सर इन क्वेश्चनों की पीडीएफ या आप 700 क्वेश्चन करवाएंगे और क्यों जो कंप्यूटर है उसके टॉपिक अनुसार 1500 क्वेश्चन में करवाऊंगा, तो उनकी पीडीएफ कहां से ले? उनकी पीडीएफ आपको न्यू ईयर यानी 1 दिसंबर से Kuchaman Online Classes ऐप जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है वहां पर मिल जाएंगे दोस्तों स्टोर के अंदर। तो सभी साथी जो मेरे साथ जुड़े हैं वो 1 जनवरी 2022 के दिन सभी साथी जरूर वहां से ये क्वेश्चन है उनकी पीडीएफ प्राप्त करें। क्वेश्चन नंबर 11 है, दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे के अनुसार दहेज से संबंधित कितनी स्थितियां बताई गई है दोस्तों? दहेज से रिलेटेड जो दहेज निषेध अधिनियम 1961 है उसके अनुसार तीन स्थितियां बताई गई है। तीन नंबर ऑप्शन और तीन ही स्थितियां इसके अंदर बताई गई है। क्वेश्चन नंबर 12, भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ छिहत्तर के अंतर्गत किस प्रकार के अपराध होने पर दंड का प्रावधान दिया गया है दोस्तों? तीन सौ छिहत्तर की बात हो रही है, भ्रूण हत्या, बाल विवाह, घरेलू हिंसाचार या बलात्कार। बलात्कार से रिलेटेड चार नंबर ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 13, स्वयं को किसी व्यक्ति, समूह या समुदाय के विरुद्ध उन्हें किसी प्रकार की मानसिक या शारीरिक चोट पहुंचाने के लिए जानबूझकर किए गए शक्ति प्रयोग को क्या कहा जाता है? उसको हिंसा कहा जाता है मित्रों। क्या कहा जाता है? हिंसा। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 14, पोक्सो अधिनियम को कब से लागू किया गया था? पोक्सो अधिनियम की बात हो रही है तो पोक्सो अधिनियम को 14 नवंबर 2012 से लागू किया गया था। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 15 में चलते हैं। किशोर न्याय, बच्चों की देखभाल और संरक्षण अधिनियम के अंतर्गत विशेष किशोर पुलिस इकाई का गठन किस स्तर पर किया गया है? किशोर न्याय अधिनियम के अंतर्गत जो किशोर पुलिस इकाई है उसका गठन किस स्तर पर किया गया है? जिला स्तर पर दोस्तों। कहां पर? जिला स्तर पर। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा यहां पे। क्वेश्चन नंबर 16 में चलते हैं। बालक एवं किशोर श्रम, बालक एवं किशोर श्रम प्रतिषेध व विनियम अधिनियम की धारा तीन के तहत, अधिनियम की धारा कौन सी है? तीन के तहत कितने वर्ष के बालक से किसी भी प्रकार के जोखिम वाले क्षेत्र या बिना जोखिम वाले क्षेत्र में काम करवाना संज्ञेय अपराध है दोस्तों? बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और सही रहेगा आपका यहां पे ऑप्शन नंबर तीन, चौदह वर्ष से, चौदह वर्ष से कम आयु के जो बालक है उसको जोखिम वाला या बिना जोखिम वाला काम करवाना अपराध की श्रेणी में सम्मिलित है। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह में चलते हैं। अनैतिक व्यापार, अनैतिक व्यापार रोकथाम अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया दोस्तों? कब लागू किया गया था? उन्नीस सौ छप्पन में। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस बार के लिए। और तीन नंबर ऑप्शन अनैतिक व्यापार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन में लागू किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अब यहां पे एक क्वेश्चन अच्छा बनेगा दोस्तों। ये क्वेश्चन है वो आपका उन्नीस सौ छप्पन माना गया, जबकि यहां पे राइट आंसर अगर हम बात करें इसका, अगर राइट आंसर उन्नीस सौ छप्पन तो माना है जो लास्ट एग्जाम हुई है उसके अंदर जो उत्तर कुंजी आई थी उसके अनुसार, जबकि ये अधिनियम है आपका वो एक मई, एक मई उन्नीस सौ अट्ठावन को पूर्ण रूप से लागू हुआ था। तो दोनों ही आंसर आपको याद रखने हैं मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह, महिला का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न यह अधिनियम किसके संदर्भ में दिए गए लगभग दिशा निर्देश को धारण एवं प्रावधान को निहित करता है दोस्तों? विशाखा अधिनियम। ऑप्शन तीन यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उन्नीस, सती प्रथा की रोकथाम के लिए सर्वप्रथम किस वर्ष बंगाल सती विनियम विनियम के तहत इसे प्रतिबंधित किया गया है? बंगाल सती विनियमन है ये किस वर्ष प्रतिबंधित किया गया था दोस्तों? अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। ऑप्शन एक आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बीस, दंड संहिता की धारा तीन सौ चौपन का मुख्य मुद्दा महिला से जुड़े किस अपराध को उजागर करता है दोस्तों? धारा तीन सौ चौपन की बात हो रही है यहां पे। धारा तीन सौ चौपन है वो लैंगिक उत्पीड़न और किसी महिला की मर्यादा को भंग करने के लिए दंड को उजागर करता है। तो यहां पे आपका ऑप्शन नंबर दो सही रहेगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस बार भी ये एग्जाम में आपको मिल सकता है। तो ये हो गए दोस्तों हमारे प्रथम पारी 6 नवंबर 2020 के क्वेश्चन। आगे हम चलेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 21 से, जो रहेंगे आपके कौन सी पारी के, 7 नवंबर 2020 को जो प्रथम पारी हुई थी नेक्स्ट डे, उस पारी के प्रश्नों की ओर। तो देखिए पहले आपका 21 नंबर क्वेश्चन, दहेज प्रतिषेध अधिनियम 1961 की धारा 2 के अनुसार दहेज का अर्थ क्या होता है दोस्तों? शादी के लिए संपत्ति या बहुमूल्य प्रतिभूति देना, यही क्या है? दहेज है। एक नंबर ऑप्शन और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 22, दहेज का अर्थ किस धारा में बताई गई है?
दहेज का अर्थ कौन सी धारा में दोस्तों? धारा दो के अंदर। अभी हमने 21 नंबर क्वेश्चन देखा था, उसी से रिलेटेड ये क्वेश्चन है। ऑप्शन एक सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तेईस, दहेज निषेध अधिनियम उन्नीस सौ चौरासी और उन्नीस सौ छियासी के अंतर्गत दहेज लेने, देने या इसके लेन देन में सहयोग करना, ये दोनों किस प्रकार की श्रेणी के अंतर्भूत है दोस्तों? किस श्रेणी के? अपराध की श्रेणी के अंतर्गत आएंगे। चाहे देते हो, चाहे लेते हो, चाहे इनका सहयोग करते हो, सब अपराधी हो। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस में चलते हैं। आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर जमानती अपराध या गैर जमानती अपराध है, क्या है? गे जो आईपीसी की धारा तीन सौ छिहत्तर है ना, इसकी बात हो रही है, ये जमानती है या गैर जमानती है? ये गैर जमानती धारा है दोस्तों। दो नंबर ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राष्ट्रीय अपराध रिकॉर्ड ब्यूरो 2015 के अनुसार कितनी महिलाएं दुष्कर्म का शिकार हुई? ये अभी का बात नहीं कर रहा, ये क्वेश्चन आपके इस बार बहुत ही कम चांस से मिले, लेकिन 2020 के अंदर ये क्वेश्चन आया था और सही आंसर अगर बात रहे तो ये रहेगा चौंतीस हजार से अधिक। ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 26, पोक्सो एक्ट की परिभाषा के अनुसार कितने वर्ष से कम आयु का व्यक्ति नाबालिग है? कितने वर्ष से कम आयु का व्यक्ति नाबालिग रहेगा? 18 वर्ष से कम दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बाल एवं किशोर श्रम प्रतिषेध एवं विनियमन अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ? बाल एवं किशोर श्रम अधिनियम किस वर्ष लागू हुआ दोस्तों? उन्नीस सौ छियासी के अंदर। ऑप्शन एक आपका यहां पे सही रहेगा। उन्नीस सौ छियासी में बाल एवं किशोर श्रम अधिनियम लागू हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। मानव तस्करी रोकथाम सुरक्षा एवं पुनर्वास बिल के तहत नोडल अधिकारी की नियुक्ति राज्य सरकार किस स्तर पर करती है? किस स्तर पर करती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। किस स्तर पर करती है? राज्य स्तर पर। ध्यान से पढ़ें क्वेश्चन को। मानव तस्करी रोकथाम सुरक्षा एवं पुनर्वास बिल के तहत नोडल अधिकारी की नियुक्ति राज्य सरकार किस स्तर पर करती है? राज्य स्तर पर। यह बिल वर्ष 2018 में केवल लोकसभा में पास हुआ था, लेकिन राज्यसभा से यह पास नहीं हो सका दोस्तों। समझे मित्रों? नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम महिलाओं की कार्यस्थल पर सुरक्षा हेतु किस वर्ष पारित हुआ दोस्तों? किस वर्ष पारित हुआ था दोस्तों? 2013 के अंदर। चार नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। सती रोकथाम अधिनियम उन्नीस सौ सत्तासी कानून किस राज्य सरकार द्वारा लागू किया गया कानून है दोस्तों? यह भी बहुत अच्छा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस बार बन सकता है। यह राजस्थान सरकार के द्वारा लागू किया गया कानून है, इसलिए अब मित्रों आगे चलते हैं इकतीस नंबर की क्वेश्चन की ओर। अब हम देखेंगे सात नवंबर 2020 को द्वितीय पारी के अंदर जो क्वेश्चन आए दस, वो क्वेश्चन नंबर इकतीस है, वेश्यावृत्ति के लिए बच्चों को बेचना किस धारा के तहत आता है दोस्तों? किस धारा? धारा तीन सौ बहत्तर के तहत, धारा तीन सौ बहत्तर के तहत आता है। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बत्तीस है, दहेज निषेध अधिकारी की नियुक्ति किस धारा के अंतर्गत की जा सकती है? किस धारा के तहत दहेज निषेध अधिकारी की नियुक्ति की जा सकती है? धारा एट बी के तहत, एट बी के तहत। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर तैंतीस, किसी महिला को जबरदस्ती निर्वस्त्र करने के मामले में आईपीसी की कौन सी धारा दंड का प्रावधान देती है? कौन सी धारा है जो दंड का प्रावधान देती है दोस्तों? धारा तीन सौ चौपन बी, धारा तीन सौ चौपन बी दोस्तों। ऑप्शन चार यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस है, किसी भी महिला के साथ बलात्कार करने के आरोप पर निम्नलिखित किस धारा के तहत मुकदमा चलाया जाता है? किस धारा के तहत मुकदमा चलाया जाता है दोस्तों? धारा तीन सौ छिहत्तर के तहत। ऑप्शन है आपका दो नंबर यहां पे सही, दो नंबर ऑप्शन यहां पे क्या रहेगा? सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस में चलते हैं, किसी महिला के साथ सामूहिक बलात्कार करने के आरोप पर निम्नलिखित किस धारा के तहत मुकदमा चलाया जाता है? पहले हमने देखा था वो सात यानी किसी महिला के साथ बलात्कार से रिलेटेड था, लेकिन अब आ रहा है सामूहिक बलात्कार, इसके अंतर्गत कौन सी धारा लगेगी? धारा तीन सौ छिहत्तर डी, तीन सौ छिहत्तर डी दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छत्तीस में चलते हैं, धारा तीन सौ छिहत्तर डीबी का मुख्य उद्देश्य क्या है? धारा तीन सौ छिहत्तर डीबी है उसका मुख्य उद्देश्य बारह वर्ष से कम आयु की स्त्री के साथ सामूहिक बलात्कार के लिए दंड का प्रावधान किया गया धारा तीन सौ छिहत्तर डी बी के अंतर्गत। ऑप्शन एक यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतीस, पीसीपी एनडीटी किससे संबंधित है? पीसीपी एनडीटी यह जन्म से पहले लिंग निर्धारण से संबंधित है। ऑप्शन एक यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर अड़तीस, निम्नलिखित में से किस धारा के अंतर्गत विदेश से लड़की को आयात करने के लिए सजा दी जा सकेगी दोस्तों? किस धारा के द्वारा? धारा तीन सौ छिहत्तर खे के तहत। ऑप्शन यहां पे आपका चार नंबर सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर उनचालीस, बालिकाओं के प्रति बढ़ते अपराध को देखते हुए पोक्सो एक्ट में बदलाव करने हेतु सरकार द्वारा रखे गए प्रस्ताव को कैबिनेट से किस वर्ष मंजूरी मिली? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मित्रों, बहुत इंपॉर्टेंट और सही रहेगा अप्रैल 2018 के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 40, पोस्को अधिनियम के यौन हमला धारा छह के तहत जो कोई भी यौन उत्पीड़न करता है उसे न्यूनतम कितने वर्षों के लिए या तो विवरण के कारावास से दंडित किया जाएगा दोस्तों? कितने वर्षों के लिए? कम से कम दस, न्यूनतम यानी कम से कम दस वर्षों के लिए। चार नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा दोस्तों। लेकिन दोस्तों नवीनतम संशोधन हुआ है 2019, उसके दो बाद में इसको धारा को 10 से बढ़ाकर कितना कर दिया है? 20 वर्ष कर दिया गया है। तो आपको याद रखनी है यहां पे 20 वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर इकतालीस। इकतालीस नंबर क्वेश्चन रहेगा हमारा 8 नवंबर 2020 की पारी फेस्ट का दोस्तों। तो चलते हैं, स्त्री अशिष्ट रूपण प्रतिषेध अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया दोस्तों? किस वर्ष लागू किया गया था ये? 1986 में, सन 1986 में। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 42 है, स्त्री धन का अर्थ बताइए। स्त्री धन विवाह के समय जो उपहार और जेवर लड़की यानी वधू को दिए जाते हैं वो स्त्री धन कहलाते हैं। आपका यहां पे ऑप्शन नंबर दो सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 43, महिला द्वारा अपराध की स्थिति में किस अधिकारी द्वारा महिला अपराधी को गिरफ्तार किया जा सकता है दोस्तों? महिला द्वारा अपराध की स्थिति में किस अधिकारी द्वारा महिला अपराधी को गिरफ्तार किया जा सकता है? महिला पुलिस अधिकारी के द्वारा। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, किशोर न्याय बच्चों की देखभाल और संरक्षण अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था दोस्तों? किस वर्ष लागू किया गया था यह अधिनियम? 2015 के अंदर। ऑप्शन आपका एक यहां पे क्या रहेगा? सही रहेगा। अब यहां पे मित्रों और संशय हो सकता है इस क्वेश्चन में कि जो लास्ट एग्जाम हुआ था उसमें जो उत्तर कुंजी थी उसमें उसका आंसर माना था 2015, लेकिन यह अधिनियम 15 जनवरी 15 जनवरी 2016 से लागू हुआ है। तो आपका यहां पे याद 2016 रखना है मित्रों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 45, कोई व्यक्ति जो वाणिज्यिक प्रयोजनों के लिए बालक को सम्मिलित करते हुए अश्लील सामग्री का किसी भी रूप में संग्रहण करता है उसके लिए दंड का प्रावधान क्या है दोस्तों? तीन वर्ष तक का कारावास और जुर्माना दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है छियालीस नंबर, यौन शोषण से बच्चों की सुरक्षा का अधिनियम पोक्सो एक्ट किस वर्ष लागू किया गया? 2012 के अंदर। ऑप्शन एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस बार के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, मानव तस्करी रोकथाम सुरक्षा व पुनर्वास बिल के तहत जिला स्तर पर राज्य सरकार द्वारा निम्नलिखित में से किस अधिकारी की नियुक्ति की जाती है? मानव तस्करी रोकथाम सुरक्षा एवं पुनर्वास बिल है, उसके तहत जिला स्तर पर राज्य सरकार द्वारा किस अधिकारी की नियुक्ति की जाती है? किसकी? एंटी ट्रैफिकिंग पुलिस अधिकारी की। ऑप्शन एक आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 48 देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प बाल अधिकार उल्लंघन का मामला नहीं है? कौन सा नहीं है? पहला देखिए, माता पिता द्वारा बाल विवाह आयोजन, ये तो है। मोटल में काम करने वाले, मोटल या होटल, होटल में काम करने वाले बच्चा, ये भी है दोस्तों। माता पिता द्वारा स्कूल जाने के लिए विवश किया गया बच्चा, ये नहीं है। बाल अधिकार उल्लंघन का मामला नहीं है। तो तीन नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या रहेगा? सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उनपचास, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न अधिनियम के अनुसार किसी भी ऐसी संस्था जिससे 10 या 10 से अधिक लोग काम करते हैं, वहां किस प्रकार की समिति का गठन किया गया है दोस्तों? आंतरिक शिकायत समिति का। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। घरेलू हिंसा से महिलाओं का संरक्षण अधिनियम भारत की संसद द्वारा किस वर्ष पारित हुआ? किस वर्ष दोस्तों? 2005 के अंदर। तीन नंबर ऑप्शन यहां पे आपका सही रहने वाला है। अब चलते हैं दोस्तों हमारा दिनांक यानी तारीख 8 नवंबर 2020 को जो पेपर हुआ था द्वितीय पारी के अंदर, उसके 10 प्रश्नों की ओर। देखिए, यदि कोई व्यक्ति यथास्थिति वधु या वर के माता पिता या अन्य रिश्तेदार से किसी प्रकार के दहेज की प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से मांग करता है तो उसे दहेज निषेध अधिनियम 1961 की किस धारा के अंतर्गत जुर्माना देना होगा दोस्तों? किस धारा के अंतर्गत? धारा 4 के अंतर्गत। कौन सी धारा? धारा 4 के अंतर्गत। ऑप्शन यहां पे 3 आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 52 देखिए, दहेज निषेध अधिनियम व संशोधन अधिनियम के अनुसार भारतीय दंड संहिता, भारतीय दंड संहिता धारा 304 किससे संबंधित है? धारा 304 किससे संबंधित है? दहेज के कारण मौत से संबंधित दोस्तों। 2 नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 53 में चलते हैं। National crime record bureau, national crime record bureau 2015-16 के अनुसार भारत में बच्चे के खिलाफ अपराध लगभग हो गया है। कितना दोस्तों? दुगुना हो गया है। ऑप्शन 4 यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 54, धारा तीन सौ छिहत्तर डी ए किससे संबंधित है? धारा तीन सौ तीन सौ छिहत्तर डी ए ये किससे संबंधित है मित्रों? 16 साल से कम उम्र की लड़की से सामूहिक बलात्कार से। धारा तीन सौ छिहत्तर डी ए ये सामूहिक बलात्कार से है और तीन सौ छिहत्तर डी ए है ये 16 साल से कम उम्र की लड़की से सामूहिक बलात्कार से रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं पचपन नंबर। रिक्त स्थान, साल से कम उम्र की बच्ची से बलात्कार करने पर मौत की सजा दी जाएगी दोस्तों। कितने साल से दोस्तों? यह भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बारह वर्ष से कम। ऑप्शन दो यहां पे सही रहेगा आपका, बारह वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं क्वेश्चन नंबर छप्पन, बाल विवाह निषेध अधिनियम 2006 के अनुसार रिक्त स्थान वर्ष से कम की लड़की और वर्ष से कम के लड़के को नाबालिग माना जाएगा। कितने कितने वर्ष से कम की लड़की को दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 21 वर्ष से कम और 21 वर्ष से कम ही लड़का। ऑप्शन चार यहां पे आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अब यहां पे दोस्तों ये मैंने 21 21 क्यों बताया है? आपको पता है अठारह इक्कीस है, लड़की की अठारह लड़के की इक्कीस, लेकिन मैंने इक्कीस इक्कीस क्यों बताया? क्योंकि लास्ट जो एग्जाम हुआ था उसमें पुलिस विभाग ने इक्कीस इक्कीस माना था, जबकि ओरिजिनल है आपका दो नंबर अठारह इक्कीस दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तावन, कन्या भ्रूण हत्या और गिरते लिंगानुपात को रोकने के लिए भारत की संसद द्वारा पारित पूर्व गर्भाधान और प्रसव पूर्व निदान तकनीक पीसीपीएनडीटी अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया था दोस्तों? किस वर्ष लागू किया गया था? यह अधिनियम लागू हुआ था एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को, एक एक जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को। लेकिन लास्ट जो एग्जाम हुआ था उसमें उन्नीस सौ चौरानवे इसका सही माना गया था। सही आपका रहेगा तीन नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, महिलाओं का कार्यस्थल पर लैंगिक उत्पीड़न इस अधिनियम के अंतर्गत तैयार किए गए शिकायत समितियों को सबूत जुटाने में किस कोर्ट को अधिकार प्रदान किए गए हैं दोस्तों? सिविल कोर्ट को। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर उनसठ, धारा तीन सौ छिहत्तर डीबी किससे संबंधित है? तीन पेपरों के अंदर यह क्वेश्चन बना था दोस्तों। तो धारा तीन सौ छिहत्तर डीबी किससे संबंधित है? बारह साल से कम उम्र की लड़की के सामूहिक बलात्कार से। ऑप्शन यहां पे एक आपका सही रहेगा। और चलते हैं अंतिम क्वेश्चन की ओर। ये साठ परसेंट दो हजार बीस राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती के अंदर छह पारियों के अंदर आए थे दोस्तों। इनकी पीडीएफ एक जनवरी 2022 से, यानी कि आज से लगभग पांच से छह या सात आठ दिनों बाद आपको ऐप पर मिल जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, वहां से सभी साथी डाउनलोड करें। और जो भी नए साथी है पहली बार क्लास पर आए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले, पूरा कोर्स इसी प्रकार करवाया जाएगा। सन रिक्त स्थान में कार्यस्थल पर महिलाओं के यौन उत्पीड़न अधिनियम को पारित किया गया दोस्तों, किस सन में? सन 2013 के अंदर। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। तो मित्रों कमेंट करके बता दो कैसी लगी आपको ये क्लास, और इसी प्रकार हर एक विषय के हर एक टॉपिक के क्वेश्चन आंसर आपके सामने लेकर आऊंगा। ये शुरुआत है, पहली क्लास है, आपका प्यार देखते हैं कितना इस क्लास को मिलता है। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।